हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज का व्लोग हम इवनिंग चे शुरू कर रहे हैं, तो अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है, और हम सब बैठे हुए थे, और सारी भी पढ़ रहे हुए, आप भी पढ़ते हुए हुए सान्वी अभी पढ़ रहे हैं, उसके एक्जाम सभी चल रहे हैं, तो कल का व्लोग मैं नहीं डाल पाई, तो मैं आज जरूर डालूगी, तो अभी सान्वी पढ़ रहे हैं उसका एक्जाम, और आज उसका एक्जाम था, एवियस का तो अच्छा हो गया, अब उसका हिंदी का इसे बहुत तफ लगता है और यह बहुत शैतान बच्चा हो गया है यह भी पढ़ाई नहीं करता है मस्त भी ज्यादा करता है आपके खाली बैग में कुछ नहीं है नहीं डालते हैं बोले A4 अपल बीफोर बाई सीबोर बाई सीबोर काट डीफोर अनार डीफोर यह पढ़ता का मस्ती ज्यादा करता है इसको स्कूल बेजना बहुत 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 जल्दी में अभी तो इवनिंग का टाइम हो रहा है तो मैं सोच रही है आज कोई आपसे स्नैक्स की रेसिपी शेयर करूँ जो बच्चे पसंद करते हैं टी टाइम पर तो अभी सब लोग चाय पीने का टाइम हो रहा है तो हम लोग अभी चाय पिएंगे तो आपको देखें क्या स्नैक्स में बनाती हूं तो मैं जरूर आपसे शेयर करूँगे स्नैक्स की रेसिपी तो आप भी अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं कुछ भी तो आज का स्नैक्स में हम बच्चों की पसंद का बनाते हैं तो हम लोग तो नई चीज़े खा सकते लेकिन बच्चे तो खा सकते हैं बहुत सारी चीज़े तो कृष्चु और सानवी आप लोग क्या खाओगे पकोडी अरो परे कुछ इसको तो सिर्फ अपल को पता है इसको जब बारिश होती है नहीं बच्वांन ना जाने इसको क्या है कि जैसा ही बारिश होती है तो यह मेरे पास दोru कराता है बोलता है मम मुझे पकॉड़ी बना दो मैं तो एक दिन ऐसे ही सोची यह ऐसे ही बोल रहा है बट नहीं मुझे को जब जस्ती लेके गया किचन में और बोला नहीं मुझे पकॉड़ी खानी है मुझे पकॉड़ी खानी है और इसने पकॉड़ी खानी है मिल्क भी नहीं पीना म मुझे पकॉड़ी खानी है मैं पेना है मिल्क प्योंगे पकॉड़ी को पसंद है उनली पटेटो पकॉड़ी तो पटेटो के स्लाइस करके जो पकॉड़ियां बनाते है वह कुड़ी को बहुत पसंद है सानवी भी खा लेती है अभी भी बच्चे है जो क्यूट भी लगती है तो कृष्ण ने कितने टीशेट्स पहनी है बताओ पांग साथ आथ यह और इंग्लिश में गया होता है इंग्लिश में साथ यह हिंदी की गिंपिया मैंने स्कू नहीं सिखा ही पता रही है कैसे सीख दिया अपने मन से ममा को प्यार करते हैं यह मेरे को बहुत प्यार करता है मैं इससे बहुत प्यार करते हैं मैं क्यूटी क्यूटी बेटा अच्छा चलिए भाई हम मेरे बेटे को बूख लग रही है और मैं अपने बेटी के लिए बनाने जा रही हूँ बूक औरी प्लेइन बकोरी ओके लेट्सी बाई मैं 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 हम इंडियन्स की जो एक आदत होती है कि शाम हुई नहीं कि चाय चाहिए ना मिले तो आखों में नहीं बाने रखते है तो मीन क्या आदस रहता है कि भगवान ना जाने चाय का क्या दश्रा है चाय कहीं भी हो बस में ट्रें में अगर इडिनिंग अटाई में कहीं बस एक प्चाव नहीं चाहिए कभी कभी हमें बच्चों की पसंद कभी बनाना पड़ता है तो आज मैं वही कर दो अपने बच्चों की पसंद कर बनाऊंगी बच्चे अगर पसंद करते हैं तो बनाना भी चाहिए बच्चों की पसंद दादा मैंटर करती है तो मैं भी बना रही हूं अलों की पकोड़ी सिंपल मैंने सब कुछ नहीं मिलाया है पस बेसन है और थोड़ा समयने रवाड डाला है लाइफ में एक लेडीज को वह सरे सेक्रिपाइस करने होते हैं कभी एक मा बनके कभी एक बेटी बनके कभी एक वाइब बनकर कभी एक बोहुत बनकर बहुत साथ चीज़ा होती है और साथ लाइफ चोंपी ऐन सब्दन होती है कुछ भी कभी ऑग कहीं भी कहीं हो सकता है तो हर चीज सीख लेडी चाहिए कहां पर कौन कैसा है क्या है क्या नहीं बहुत सारी चीज़ आमें सिखाता है है आंक हम हम ऐसई हम सीखता है तो मैं सीखते हम हर को इनलसा इसान सीखता है कि यह लो कि सानवी क्रिश्व यह किसकी पकॉड़ी है आप दीदी है दीदी इस बैट जो बैट जो गरम है अभी आपको दीदी कि लाएगी इस वो बच्चों ने किस तरीके से शतानियां करी है पूरा कमरा पे लाकर रखा है मेरे शतानियां के our doctor's host का डिनר स्टार्ट हो गया है आई होप आप लोगों का भी डिनर हो गया होगा तो आज का ब्लॉग हम यहीं खतम करते हैं और आज मैंने डिनर में बनाई थी तहरी तो यूपी में से जो भी ब्लॉग करते हैं उनको पता होगा तहरी कैसे बनती है और खुप सारी वेजिटेबल से चावल डाल कर और तो अभी सैलेट के साथ तो दही के साथ बच्चे एंजोई कर रहे हैं तो आज का ब्लॉग हम यहीं खतम करते हैं अगर आज आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और डेली हमारे ब्लॉग को देखें थैंक यू